नमस्कार दोस्तों, VNKD study portal के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सब इस वीडियो में हिंदी के अंतर्गत विलोम शब्द से 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ेंगे, जो आपके आने वाले परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए हम सब शुरू करते हैं। तो देखिए आज का जो पहला प्रश्न है हम सब इसे देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न दिया है, अस्थावर का विलोम शब्द है। सचल होगा कि चंचल होगा कि चेतन होगा कि जंगम होगा। देखिए पहले का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अस्थावर का जो विलोम शब्द होता है वह जंगम होता है, तो पहले का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा, इसे याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न दिया है, आलोक का विलोम शब्द है। अद्भुत होगा कि अज्ञात होगा कि अंधकार होगा कि रात्रि होगा। देखिए दूसरे का ऑप्शन नंबर जो होगा सी सही होगा। तो आलोक का जो विलोम शब्द होगा वह देखिए अंधकार होगा, तो दूसरे का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। दोस्तों हम सब जितना भी प्रश्न पढ़ेंगे ये सभी देखिए प्रीवियस ईयर के परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं, इसलिए इन सभी प्रश्नों को आप ध्यान से पढ़िए। अगला हम सब देखते हैं। देखिए तीसरा प्रश्न दिया है, ज्येष्ठ का विलोम शब्द है। कनिष्ठ होगा कि पूर्व होगा कि भूत होगा कि अग्रज होगा, बताइए। देखिए तीसरे का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। तो ज्येष्ठ का जो विलोम शब्द होगा देखिए वह कनिष्ठ होगा, तो तीसरे का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं। देखिए चौथा प्रश्न दिया है, दिया है कि मौन का विलोम शब्द है। बताइए मुखर होगा कि मौखिक होगा कि मयंक होगा कि विकार होगा। देखिए चौथे का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। तो मौन का जो विलोम शब्द होगा वह देखिए मुखर होगा, तो चौथे का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं। देखिए पांचवा प्रश्न दिया है, गमन का विलोम शब्द है। जाना होगा कि उतरना होगा कि आगमन होगा कि चढ़ना होगा। देखिए पांच का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो देखिए गमन का जो विलोम शब्द होगा वह आगमन होगा, तो पांच का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। दोस्तों यदि आप लोग सामान्य हिंदी का और अधिक प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं तो चैनल के Playlist में जाकर देखिएगा, वहां से आप लोगों को 2000 महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह मिल जाएगा, वहां से आप लोग जरूर कीजिएगा चैनल के Playlist में जाकर। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए प्रश्न नंबर छः दिया है, देखिए प्रश्न दिया है कि यहाँ पर आप सब देखिए, प्रश्न दिया है मोटे काले छपे शब्द के लिए उपयुक्त विलोम शब्द का चयन कीजिए। तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ अपने विषय का पूर्ण अभिज्ञ, तो आपको बताना है कि अभिज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा, सर्वज्ञ होगा कि अल्पज्ञ होगा कि अनभिज्ञ होगा कि विज्ञ होगा। देखिए छह का जो होगा ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अभिज्ञ का जो विलोम शब्द होगा वह अनभिज्ञ होगा, तो छह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर सात दिया है, विस्तार का विलोम शब्द है, लघु होगा कि छोटा होगा कि सूक्ष्म होगा कि संक्षेप होगा, बताइए। देखिए सात का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, तो विस्तार का जो विलोम शब्द होगा वह संक्षेप होगा, तो सात का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर आठ दिया है, गरिमा का विलोम शब्द है, बताइए अंधकार होगा कि लघिमा होगा कि घृणा होगा कि नीचता होगा। देखिए आठ का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। गरिमा का जो विलोम शब्द होता है वह लघिमा होता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए आठ का जो होगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे हम सब बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न नंबर नौ दिया है, मौखिक का विलोम शब्द है, बताइए लिखित होगा कि कथित होगा कि पठित होगा कि अलिखित होगा। देखिए नौ का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। मौखिक का जो विलोम शब्द होगा वह लिखित होगा, तो देखिए यहाँ पर नौ का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। दोस्तों यदि आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक जरूर कर दीजिए, साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए अगला प्रश्न दिया है, अनाथ का विलोम शब्द है, धनी होगा कि सनाथ होगा कि निर्धन होगा कि बेकार होगा, बताइए। देखिए दस का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। अनाथ का जो विलोम शब्द होगा वह सनाथ होगा, तो दस का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। आप लोगों का जितना भी प्रश्न सही होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह दिया है, अल्पज्ञ का विलोम शब्द है, बताइए अवज्ञ होगा कि सर्वज्ञ होगा कि अभिज्ञ होगा कि कृतज्ञ होगा। यहाँ पर देखिए ग्यारह का ऑप्शन बी सही होगा। अल्पज्ञ का जो विलोम शब्द होगा वह सर्वज्ञ होगा, तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर बी एकदम सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर बारह दिया है, सकारात्मक का विलोम शब्द है, बताइए नकारात्मक होगा कि आशात्मक होगा कि संभवात्मक होगा कि निराशात्मक होगा, बताइए। देखिए बारह का ऑप्शन ए सही होगा। सकारात्मक का जो विलोम शब्द होगा वह नकारात्मक होगा, तो बारह का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। यह काफी जो है आसान प्रश्न था, उम्मीद करता हूँ सभी का सही हुआ होगा। देखिए बारह का ऑप्शन ए सही होगा।
अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर तेरह दिया है, सम्मुख का विलोम शब्द है। बताइए उन्मुख होगा कि विमुख होगा कि प्रमुख होगा कि अधिमुख होगा। देखिए तेरह का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। सम्मुख का जो विलोम शब्द होगा वह उन्मुख होगा। तो तेरह का देखिए ऑप्शन नंबर ए जो होगा यह सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर चौदह दिया है, अर्थ का विलोम शब्द है। अंत होगा कि इति होगा कि अर्थ होगा कि अर्ध होगा, बताइए। देखिए अर्थ का जो विलोम होता है वह इति होता है। तो चौदह का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा, इसे आप सब याद रखिएगा, अर्थ का इति होता है। देखिए यह जो प्रश्न है यह UP SI में पूछा गया प्रश्न है। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह दिया है, उर्वर का विलोम शब्द है। बताइए उत्कृष्ट होगा कि उत्मरण होगा कि उसर होगा कि अतिवृष्टि होगा। देखिए उर्वर का जो विलोम शब्द होगा वह जो होगा आपका उसर होगा। तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर सोलह दिया है। देखिए प्रश्न दिया है कि भूषण का विलोम शब्द है। बताइए विष्णु होगा कि भूषक होगा कि दूषण होगा कि भूषा होगा। देखिए सोलह का ऑप्शन सी सही होगा। भूषण का जो विलोम शब्द होगा वह दूषण होगा। तो सोलह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह दिया है, अवनी का विलोम शब्द है। बताइए आसमान होगा कि आकाश होगा कि अंबर होगा कि गगन होगा। देखिए सत्रह का ऑप्शन सी सही होगा। यह एक जो है आसान प्रश्न है। देखिए अवनी का जो विलोम शब्द होगा वह अंबर होगा। तो सत्रह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर अठारह देखिए दिया है, हेय का विलोम शब्द है। बताइए हास्य होगा कि हार होगा कि ग्राम होगा कि ग्राह्य होगा। देखिए अठारह का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। हेय का जो विलोम होगा देखिए वह ग्राह्य होगा। तो अठारह का जो होगा ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस दिया है, मृदुल का विलोम शब्द है। बताइए कठिन होगा कि खराब होगा कि रुच होगा कि कठोर होगा। देखिए उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो मृदुल का जो विलोम शब्द होगा वह कठोर होगा। तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए आज का आखिरी प्रश्न है, प्रश्न नंबर बीस है, ऋणात्मक का विलोम शब्द है। बताइए धनात्मक होगा कि ऑप्शन नंबर बी ऋणात्मक दिया यह होगा कि सी मानात्मक होगा कि डी अनात्मक होगा। बताइए। देखिए 20 का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ऋणात्मक का जो विलोम शब्द होगा वह धनात्मक होगा, तो 20 का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। तो दोस्तों आज का यह आखिरी प्रश्न था। यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।